10 अक्टूबर के Gurukulprep Daily Podcast में आपका स्वागत है। अपडेट एक महत्वपूर्ण दिन। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस 10 अक्टूबर। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस प्रतिवर्ष 10 अक्टूबर को मनाया जाता है, मानसिक कल्याण के महत्व पर जोर देता है। यह दिन समझ बढ़ाने, गलत धारणाओं को दूर करने और मानसिक स्वास्थ्य समर्थन को प्रोत्साहित करने का प्रयास करता है। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस की शुरुआत उन्नीस सौ बानवे में हुई थी, जिसकी शुरुआत उप महासचिव रिचर्ड हंटर के नेतृत्व में World Federation for Mental Health WFMH ने की थी। पहला उत्सव 10 अक्टूबर को 12 देशों की भागीदारी के साथ मनाया गया था। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस 2024 का विषय मेंटल हेल्थ एट वर्क है, जो अपने कार्यस्थल के वातावरण में लोगों के मनोवैज्ञानिक कल्याण को संदर्भित करता है। अपडेट दो महत्वपूर्ण दिन। राष्ट्रीय डाक दिवस, भारत 10 अक्टूबर। राष्ट्रीय डाक दिवस हर साल 10 अक्टूबर को मनाया जाता है और यह विश्व डाक दिवस का विस्तार है, जो 9 अक्टूबर को मनाया जाता है। राष्ट्रीय डाक दिवस 150 से अधिक वर्षों में भारतीय डाक विभाग द्वारा निभाई गई भूमिका को चिह्नित करने के लिए मनाया जाता है। भारत में डाक सेवा अंग्रेजों द्वारा शुरू की गई थी। इसकी स्थापना 1854 में लॉर्ड डलहौजी ने की थी। वर्तमान में यह संचार मंत्रालय के तहत कार्य करता है और दुनिया में सबसे व्यापक रूप से वितरित डाक प्रणाली है। भारत में 23 पोस्टल सर्कल और आर्मी पोस्ट ऑफिस सहित 9 पोस्टल जोन हैं। भारत में डाकघर छह अंकों की पिन कोड प्रणाली का पालन करते हैं, जिसे 1972 में भारत में पेश किया गया था। अपडेट तीन महत्वपूर्ण दिन। विश्व दृष्टि दिवस 2024 10 अक्टूबर। हर साल दृष्टि हानि और अंधेपन के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए अक्टूबर के दूसरे गुरुवार को अंतर्राष्ट्रीय दृष्टि दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय दृष्टि दिवस 1988 में लायंस क्लब इंटरनेशनल फाउंडेशन द्वारा आयोजित साइट फर्स्ट अभियान के हिस्से के रूप में शुरू हुआ। 1999 में विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने आधिकारिक तौर पर विश्व दृष्टि दिवस की स्थापना के लिए International Agency for the Prevention of Blindness IAPB के साथ भागीदारी की थी।
यह पहली बार 12 अक्टूबर 2000 को मनाया गया था। इस वर्ष विश्व दृष्टि दिवस 10 अक्टूबर 2024 को children love your eyes theme के साथ मनाया जाएगा। अपडेट चार, शिखर सम्मेलन और सम्मेलन। सिक्किम में चीन सीमा पर सेना के कमांडर करेंगे शीर्ष सुरक्षा सम्मेलन। भारतीय सेना के सभी वरिष्ठ कमांडर एक महत्वपूर्ण सम्मेलन के लिए सिक्किम में मिलेंगे। अक्टूबर के 10 से 11 के लिए निर्धारित यह बैठक पहली बार है जब सेना के शीर्ष अधिकारी चीन के साथ वास्तविक नियंत्रण रेखा लैक के पास किसी स्थान पर इकट्ठा होंगे। सूत्रों ने इंडिया टुडे को बताया कि सम्मेलन को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह सहित प्रमुख हस्तियों द्वारा संबोधित किया जाएगा। चर्चा लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश के संवेदनशील क्षेत्रों पर विशेष ध्यान देने के साथ विशेष रूप से लैक के साथ चल रही स्थिति पर ध्यान केंद्रित करेगी, जहां भारतीय और चीनी बलों के बीच अक्सर गतिरोध और टकराव होते हैं। अपडेट पाँच पुस्तकें। गौरी राम नारायण द्वारा अनुवादित Kalki द्वारा Ponniyin Selvan एक और दो जारी। पेंगुइन रैंडम हाउस Kalki की Ponniyin Selvan एक और दो इंच की रिलीज की घोषणा करते हुए रोमांचित है, जिसका अनुवाद गौरी रामनारायण द्वारा ताज कोरोमंडल, चेन्नई और द मद्रास रीडिंग क्लब में द चैम्बर्स द्वारा रेंडेजवस के सहयोग से किया गया है। पुस्तक लॉन्च Ponniyin Selvan के 75 साल पूरे होने का जश्न मनाता है। पुस्तक का विमोचन प्रसिद्ध फिल्म निर्माता श्री मणिरत्नम ने किया। 2024 में Kalki कृष्णमूर्ति के जन्मदिन की 125वीं वर्षगांठ है। इस महत्वपूर्ण अवसर के सम्मान में गौरी राम नारायण Kalki की पोती और एक प्रशंसित नाटककार और संगीतकार महाकाव्य का एक ताजा और गतिशील अनुवाद प्रस्तुत करती हैं। अपडेट छह निधन। दिल्ली एम्स के पूर्व निदेशक और cardiac surgery के प्रमुख Dr. P. Venugopal का बयासी साल की उम्र में निधन। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स नई दिल्ली के पूर्व निदेशक Dr. P. Venugopal का बयासी वर्ष की आयु में निधन हो गया। 1970 के दशक के दौरान भारत में cardiac surgery में अग्रणी Dr. Venugopal ने एम्स नई दिल्ली में देश का पहला हृदय प्रत्यारोपण किया। अपने करियर के दौरान उन्होंने पचास हजार से अधिक दिल की सर्जरी की। अपने चार दशक लंबे कार्यकाल में उन्होंने एम्स कार्डियोथोरेसिक सेंटर का नेतृत्व किया और बाद में इसके डीन और निदेशक बने।
डॉ. वेणुगोपाल ने अपनी पत्नी प्रिया सरकार के साथ हाल ही में heartfelt a cardiac surgeon's pioneering journey नामक अपना संस्मरण प्रकाशित किया था, जो इस साल 7 जुलाई को जारी किया गया था। अपडेट सात, निधन। मॉलीवुड एक्टर टीपी माधवन का 88 साल की उम्र में निधन। मलयालम अभिनेता टीपी माधवन का बुधवार 9 अक्टूबर 2024 को केरल के कोल्लम के एक निजी अस्पताल में निधन हो गया। वह 88 वर्ष के थे। Association of Malayalam movie artists AMMA के पहले महासचिव टीपी माधवन ने 600 से अधिक फिल्मों में अभिनय किया। माधवन ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत 1975 में की थी, जब अभिनेता मधु ने उन्हें पहला अवसर दिया था। उन्होंने खलनायकी वाली भूमिकाएं निभाकर ध्यान आकर्षित किया और फिर हास्य भूमिकाएं करने लगे तथा समय के साथ चरित्र अभिनेता बन गए। बाद में उन्होंने धारावाहिकों और फिल्मों में कुछ और प्रदर्शन किए। हाल के वर्षों में माधवन उम्र से संबंधित बीमारियों से पीड़ित थे। मुख्यमंत्री पिनराई विजयन ने माधवन के निधन पर शोक व्यक्त किया है। अपडेट आठ, खेल। Andrés Iniesta ने फुटबॉल से संन्यास की घोषणा की। स्पेन और बार्सिलोना के महान खिलाड़ी Andrés Iniesta ने 22 साल के करियर के बाद संन्यास की घोषणा की। इस 40 वर्षीय खिलाड़ी ने हाल में UAE pro league club Emirates के लिए खेला था, लेकिन उन्होंने अपने अनुबंध को 2025 तक नहीं बढ़ाने का फैसला किया। इनिएस्ता ने 2018 में विसेल कोबे में शामिल होने से पहले सभी प्रतियोगिताओं में बार्सिलोना के लिए 674 प्रदर्शन किए, जो क्लब के इतिहास में चौथा सबसे अधिक था। स्पेन के पूर्व मिडफील्डर शुरू में 12 साल की उम्र में क्लब में शामिल हुए, 2002 में अपनी वरिष्ठ शुरुआत की और स्पेनिश दिग्गजों के साथ ट्रॉफी से भरे करियर का आनंद लिया, जिसमें नौ लालीगा खिताब और चार चैंपियंस लीग जीतना शामिल था। अपडेट नौ, राज्य। Haryana, Kashmir चुनाव परिणाम। उत्तरी भारतीय राज्य Haryana और भारत प्रशासित कश्मीर में विधानसभा चुनावों के मतों की गिनती के दौरान आश्चर्यजनक परिणाम सामने आए। ज्यादातर एग्जिट पोल ने कश्मीर में त्रिशंकु विधानसभा का पूर्वानुमान जताया था, लेकिन मुख्य विपक्षी कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी एनसीपी का गठबंधन 90 सदस्यीय सदन में भारी बहुमत की ओर बढ़ रहा है और सरकार बनाने की ओर अग्रसर है।
Haryana में भी नब्बे सीटें हैं, जहां कांग्रेस के शानदार प्रदर्शन की भविष्यवाणियों को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भारतीय जनता पार्टी भाजपा ने गलत साबित कर दिया है। भाजपा के नेतृत्व वाली सरकार Haryana में लगातार तीसरे कार्यकाल के लिए वापसी की ओर अग्रसर है। अपडेट दस शिखर सम्मेलन और सम्मेलन। भारत आसियान शिखर सम्मेलन के लिए Laos जाएंगे पीएम मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारत की एक्ट ईस्ट नीति के 10 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में अक्टूबर के 10 से 11 को भारत आसियान शिखर सम्मेलन के लिए Laos का दौरा करेंगे, जिसमें चीन फिलीपींस क्षेत्रीय विवादों के बीच दक्षिण चीन सागर क्षेत्र में नेविगेशन की स्वतंत्रता के लिए भारत के समर्थन पर जोर दिया गया है। शिखर सम्मेलन में पीएम इस बात को रेखांकित करेंगे कि भारत आसियान की केंद्रीयता और एकता और इंडो पैसिफिक पर आसियान आउटलुक का दृढ़ता से समर्थन करता है। एक अधिकारी ने बताया कि आसियान भारत शिखर सम्मेलन में व्यापक रणनीतिक साझेदारी के जरिए भारत आसियान संबंधों की प्रगति की समीक्षा की जाएगी और सहयोग की भविष्य की दिशा तय की जाएगी।